नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है और आज एक बार फिर इस कोरोना वाइरस के लॉगडाउन पीरियड में मैं अपनी मन पसंद किताब रश्मी रथी से एक बहुती महत्वपूर्ण बहुती important एक समवाद, एक instance आपके सामने लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ और ये समवाद श्री कृष्न और कर्ण के बीच में है अगर आपने मेरा पिछला वीडियो देखा है, व्लॉग देखा है जो के कृष्न की चेतावने के बारे में था यदि नहीं देखा है तो जरूर देखिए, लिंक मैंने यहाँ उपर दे दिया है तो ये जो कृष्न और कर्ण के बीच में जो अब समवाद होने जा रहा है ये पिछले वीडियो या पिछले instance के sequence में ही है उसके बाद क्या हुआ जब श्री कृष्न धृतराष्ट की सभा से निकले और उसके बाद उन्हें कर्ण मिले और उनके बीच क्या समवाद हुए क्या दोनों जो पात्र हैं महाभारत के एक बहुत ही महत्वपॉन बहुत ही important पात्र हैं उनके बीच किस तरीके का तर्क वितर्क हुआ और किस तरीके की उनके बीच में बातचीत हुई जब भी हमने मित्रता की कभी बात सुनी है खास पर हिंदू माइथॉलोजी के context में हमेशा हमने श्री कृष्ण और सुदामा के बारे में सुना है शायद ही कहीं पर हमने सुना होगा या शायद उतनी ज़्यादा महत्वता कभी दी नहीं गई किस तरीके से कर्ण और दुर्योधन के बीच का जो एक संबंद था या उनकी friendship या उनकी मित्रता किस कदर कितनी strong थी और महाभारत पर इस friendship का इस मित्रता का क्या impact था ये इस समवाद के जरीए आपके सामने में परस्तुत करूँगा और बहुत ही interesting बहुत ही मज़ेदार ये aspect है रश्मेरती जो महा कावे है रामधारे सिंग दिनकरजी की किताब से अगर आप सभी ने ये पढ़ा है तो ये जानते हैं कि ये महा कावे कर्ण के perspective से पूरी महाभारत को दर्शाता है और चलिए आगे चलते हैं देखते हैं श्री कृष्ण और कर्ण के बीच में ये समवाद क्या है कैसा है और किस तरीके से श्री कृष्ण कर्ण को convince करने के कोशिश करते हैं कि उन्हें कौर्णों की तरफ से नहीं बलके पांड़ों की तरफ से युद्ध करना चाहिए क्योंकि after all वो कुंती के जेश्ट पूत्र या सबसे बड़े पूत्र थे तो जब श्री कृष्ण धृत्राष्ट की सभा से निकले अब ये उसके बाद का आगे का अध्याय या समवाद कुछ इस तरीके से है भगवान सभा को छोड़ चले करके रणगर्जन घोर चले सामने कर्ण सकुचाया सा आ मिला चकित भर माया सा हरी बड़े प्रेम से करधर कर ले चड़े उसे अपने रत पर रत चला परस पर बात चली शम्दम की टेड़ी घात चली शीतल हो हरी ने कहा हाए अब शेश नहीं कोई उपाए मतलब अब युद्ध तो होकर ही रहेगा कोई alternative कोई solution नहीं बचा है हो विवश हमें धन धरना है शत्रीय समोह को मरना है मैंने कितना कुछ कहा नहीं विश्व्यंग कहा तक सहा नहीं पर दुर्यो धन मतवाला है कुछ नहीं समझने वाला है चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धर्ती के मरण केवल एवीर तुम्हीं बोलो अक्राम, क्या वस्तु बड़ी थी पांच ग्राम श्री कृष्ण करण से पूछ रहे हैं कि क्या पांच गाउं देना इतनी बड़ी बात तो नहीं थी ये युद्ध रोका जा सकता था एवीर तुम्हीं बोलो अकाम क्या वस्तु बड़ी थी पांच ग्राम वह भी कौरव को भारी है मतिगई मोड की मारी है दुर्योधन को बोधू कैसे इस रण को अवरोधू कैसे कैसे इस युद्ध को रोका जाए सोचो क्या द्रिश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा बाहर शोनित की तक्तधार भीतर विध्वाओं की पुकार निर्शन विशन बिल लाएंगे बच्चे अनात चिल लाएंगे चिन्ता है मैं क्या और करूँ शांती को छिपाके स ओट धरू सब राह बंद मेरे जाने हाँ एक बात यदि तू माने तो शांती नहीं जल सकती है समरागनी अभी टल सकती है जो सब तरफ आग फैल सकती है इस महायुद से वो ताली जा सकती है पा तुझे धन्य है दुर्योधन तू एक मात्र कुसका जीवन तेरे बल की है आस उसे तुझसे जय का विश्वास उसे तू संग न उसका छोड़ेगा वह क्योरण से मुख मोड़ेगा क्या अगटनी अगट ना कराल तू पिथा कुशी का प्रथम पाल बनसूत अनादर सहता है कौरव के दल में रहता है शरचाप उठ़ाए आठ प्रहर पांडव से लढने कोतत पर तो शरी क्रिश्न कार्ण को यह कह रहे हैं कि तुम्हें कौरवों से युद्ध करने की क्या जरूत है और बल्के वो जो हैं पांडवों के शत्रू हैं यानि सही दल के साथ रहकर युद्ध लड़ना चाहिए मतलब कुंती के तुम सबसे बड़े पुत्र हो कुंती का तुही तने जेश्ट बल बुद्ध शील में परमशेष्ट मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम तेरा अभिशेक करेंगे हम आरती समोद उतारेंगे सब मिलकर पाउं पखारेंगे पद्तरान भीम पहनाएगा धरमाद एक चवन धुलाएगा पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे सहदेव नकुल अनुचर होंगे भोजन उत्तरा बनाएगी पानचाली पान खिलाएगी आहा क्या दृष्य सुभग होगा आनंद चमतकृत जग होगा सब लोग तुझे पहचानेंगे असली स्वरूप में जानेंगे कोई मणी को जब पाएगी कुंती फूली न समाएगी रण अनायास रुक जाएगा कुरुराज स्वयं जुक जाएगा संसार बड़े सुख में होगा कोई न कहीं दुख में होगा सब गीत खुशी के गाएगे तेरा सौभाग्य मनाएगे कुरुराज समर्पन करता हूँ सामराज समर्पन करता हूँ यश्मुकुटमान सिंहासन ले बस एक भीक मुझ को दे दे कौरव को तजरन रोक सके भूका भरहावी शोक सके सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ अक्षण एकतनिक गंभीर हुआ फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है अब जो कर्ण था वो श्री कृष्न की ये सब बाते सुनकर और परिशान हो गया और अब वो अपना परस्पेक्टिव अपना जो उसके विचार है वो रखने जा रहा है वो यह कह रहा है कि फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है दिन मणी से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ गिला निवियता जब ध्यान जन्म का धरता हूँ उन मन ये सोचा करता हूँ कैसी होगी वो मा कराल निजतन से जोशिश को निकाल धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है तो अगर आपने महाभारत पड़ी है तो आप ये जानते हैं कि कुंती ने कर्ण के पैदा होने पर उनको छोड़ दिया था और एक तरीके से क्योंकि वो उस वक्त अविवाहे थी और उनको सूरे से वरदान मिला था इस वए से वो कर्ण को अपना नहीं सकी थी और ये कर्ण के जीवन का बहुत बड़ा दुख रहा सेवती मास दस तक जिसको पालती उदर में रख जिसको जीवन का अंश खिलाती है अंतर का रुधिर पिलाती है आती फिर उसको फेंक कहीं नागिन होगी वह नारी कहीं वह नारी नहीं तो इसका मतलब यह है कि जो कर्ण हैं वो कुंती से कितने ज्यादा रुष्ट हैं नाराज हैं और उनके अपने कारण हैं उनसे नाराजगी के दुश्मन का उसने काम किया माताओं को बदनाम किया माका पै भी ना पिया मैंने उल्टे अबिशाप लिया मैंने वहतो यशस्विनी बनी रही सब की भों मुझ पर तनी रही क्रण से सभी पोशते थे कि तुम्हारा खानदान या तुम किस सामराज्जे के हो तुम्हारे माता पिता कौन है और करण के पास इनके कोई जवाब नहीं थे क्योंकि फिर वो सूत-पुत्र थे और उनकी माता का नाम राधा था और उनको राधे कहा जाता था पर कुल मिला सबकी धों मुझ पर तनी रही कन्यावेहरही अपरिनी ता जो कुछ भी बीता वो कर्ण पर बीता मैं जाति गोत्र से हीन दीन राजाओं के सम्मुक्मलिन जब रोज अनादर पाता था कहसूद्र पुकारा जाता था पथर की छाती फटी नहीं कुंती तब भी तो कटी नहीं मैसूत वंच में पलता था अपमान अनल में जलता था सब देख रही थी द्रिश्य प्रिथा मा की ममता पर हुई व्रिथा चिपकर भी तो सुधी ले न सकी छाया आचल की दे न सकी याने के कुंती जो थी क्योंकि कुंती के पांच पुत्र थे पांच तनय फूली फूली दिन रात बड़े सुख में भूली कुंती गौरव में चूर रही मुझपतित पुत्र से दूर रही क्या हुआ के अब अकुलाती है किस कारण मुझे बुलाती है क्या पांच पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गवाने पर, या महानाश के च्छाने पर, अथवा मन के घबराने पर, नारीया सदय हो जाती हैं, बिछडों को गले लगाती हैं कुंती जिस भय से भरी रही तज मुझे दूर हट खड़ी रही वह पाप अभी भी है मुझ में वह शाप अभी भी है मुझ में अब क्या ऐसा कारण हो गया अचानक कि इतने सालों के बार आज मेरी सुध आई है और अभी इस युद्ध से पहले सभी लोग मुझे अपनाना चाहते हैं क्या हुआ कि वह डर जाएगा कुंती को काट ना खाएगा यानि कि अब समाज का भय नहीं रहेगा क्या जो उस वक्त करण को छोड़ा था लेकिन अब वापिस अपनाने की तयारी में हैं सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुन्य चरित्र हुआ, कुनती का क्या चाहता रिदय, मेरा सुख या पांडव कीज़े। अब अचानक ऐसा क्या हो गया? के युद्ध से पहले जो है, मुझे अपनाने की बात हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि पांडवों के हारने का डर ये इस बात को सामने प्रकट कर रहा है. ये अभिनंदन नूतन क्या है केशव ये परिवर्तन क्या है अब अचानक से ऐसा क्या बदल गया कि मुझे इस तरीके से बुलाया जा रहा है मैं हुआ धनूर्दर जब नामी सब लोग हुए हित के कामी पर ऐसा भी था एक समय जब यह समाज निश्ठुर निर्दे किन चितना स्नेह दर शाता था विश्वयंग सदा बरसाता था यानि जब मुझे कोई नहीं जानता था मैं इतना बड़ा धनूर्धर नहीं था और कोई मुझे नहीं जानता था सब मुझे यह पूछते थे कि मेरा वन्ष क्या है मैं किस राज़ परिवार को मैं बिलॉंग करता हूँ उस समय सुअंक लगा करके आचल के तले चिपा करके चुंबन के कौन मुझे भर कर ताड़ना ताप लेती थी ढर राधा को छोड भजू किसको जननी है वही तजू जिसको तजू किसको मतलब मेरे लिए मेरी मान सिर्फ राधा है जिसके नाम से कर्ण को राधे के नाम से जाना जाता था तो कर्ण कह रहे हैं कि राधा को छोड भजु खो, मेरे लिए राधा से उपर कोई नहीं है, उनकी माता से उपर, जननी है वही तजु किसको, ऐसे मैं उन्हें कैसे छोड सकता हूं, अब सुनिए, यह जो बात मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बूली, के जूट मन में गुनिये, धूलों में था मैं बड़ा हुआ, किसकास ने बापपा बड़ा हुआ, किसने मुझे को सम्मान दिया, न्रिपता दे महिमा वान किया, अपना विकास अवरुद देख सारे समाज को कुरुद देख, भीतर जब तूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन, सिर्फ दुर्योधन ही था जिसने मुझे गले लगाया और मुझे समाज में सम्मान दिया, निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौ भागे लिए, कुन्ती ने केवल जन्म दिया, राधा ने मा का कर्म किया, पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन, वह नहीं भिन माता से है, बढ़कर सोदर भराता से है, मेरे लिए वो मेरे भाईयों से भी बढ़कर है दुर्योधन, राजा रंक से बना करके, यश्मान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, करतब क्या क्या ना कि उसने मुझको नवजन्म दिया उसने मेरा जो आज समाज में स्थान है उसके लिए सिर्फ और सिर्फ दुर्योधन जिमेदार है और उसने मेरा ये उत्थान किया और मुझे समाज में एक रिस्पेक्ट दिलाई आदर दिला है है रिडिंग कर्ण का रोम रोम जानते सकते यह सूरिसों तन्मन धन दुर्योधन का है यह जीवन दुर्योधन का है सुर्पुर से भी मुख मोड़ूंगा केशव मैं उसे न छूड़ूंगा तो कर्ण जो है वो अपनी जगे कितने अटल है और अपने दोस्ती को लेकर दुर्योधन के प्रती अपने जो आदर है जो उनकी मित्रता है उसको लेकर उन्होंने साफ किया के सुर्पुर से भी मुख मोड़ूंगा केशव मैं उसे न छोड़ूंगा सच है मेरी है आस उसे मुझ पर अटूट विश्वास उसे हां सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महा समर मेरे ही बल पर उसने ये महा भारत का जो युद्ध है ये उसने मेरे ही भरू से आगे स्टार्ट किया है या पीछे हटने का कोई स्कोप नहीं है पर मैं कैसा पापी ह दुर्योधन को धोखा दूँगा। मैं ऐसा नहीं कर सकता। मन में वह यहीं विचारेगा। फिर गया तुरत जब राज मिला यह कर्ण बड़ा पापी निकला। और फिर कर्ण बोलते हैं कि आप्टर ओल मैं कुंती का पुत्र हूँ वो ठीक है लेकिन यह कहां तक ठीक होगा कि कुंती का जो पुत्र है वो जब सब राजपार्ट मिल गय बदनाम होगा। मैं ही ना सहूंगा विशम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही अर्जुन ने अध्भुत नीती गही। तो ना सिर्थ कुंती की बदनामी होगी, पांडू-परिवार की बदनामी होगी, कर्ण की बदनामी होगी, बलके कहेंगे कि शायद अरजुन ने डर कर कुछ ऐसी साठगाट रची के कर्ण को अपनी तरफ मिला लिया चलचाल कर्ण को फोड लिया संबंध अनोखा जोड लिया कोई न कहीं भी चूकेगा सारा जग मुझ पर थूकेगा तब त्याग शील जब योगदान मेरे होंगे मिट्टी समान लोभी लालची कहाओंगा किसको क्या मुझ दिखलाओंगा मैं कहाँ जाओंगा क्योंकि सब लोग यही सोचेंगे कि मुझ से बड़ा स्वार्थी कोई नहीं है जो आज आप कह रहे आरेकुंती के मुख से कृपाचारे सुन वही हुए लज्जित होते हम क्यों रण को सज्जित होते मिलताना कर्ण दुर्योधन को पांडवना कभी जाते वन को यानि कि अगर कर्ण की इस तरीके से इंसर्ट या इस तरीके से ना होती तो ये बात आगे ना बढ़ती और महायुद्धी की ना ठंती लेकिन नौका तट छोड़ चली कुछ पता नहीं किस ओर चली यह बीच नदी की धारा है सूजताना कूल किनारा है ले भील भले यह धार मुझे लोटना नहीं स्वीकार मुझे अब हम इतनी आगे जा चुके हैं यानि पांडव और कौरव के अब युद्ध तो होगा ही होगा और अब पीछे आने की कोई भी विकल्प, कोई और्टनेटिव नहीं रह गया है तो अब रिजर्ट जो भी हो आगे दिखा जाएगा धर्मादे राज का जेष्ट बनू यानि युद्धिस्टिर से भी मैं बड़ा हूँ धर्मादे राज का जेष्ट बनू भारत में सबसे श्रेष्ट बनू कुल की पोशाक पहन करके सर उठा चलू कुछ तन करके इस जूट मोट में रस क्या है के शव ये सुयश सुयश क्य तो करण ये बताना चाहरे हैं कि मेरे लिए अब इन चीजों के कोई मोल नहीं है, कोई माइने नहीं है, क्योंकि मेरे लिए जो कुछ भी है वो मेरा जीवन तक दुर्योधन के लिए है, तो अब ये सब चीजों का मुझे कोई लोब नहीं है सिर पर कुली नता काटी का भीतर जीवन का रस्पी का अपनान नाम जो ले सकते परिचैन तेज से दे सकते ऐसे भी कुछ नर होते हैं कुल को खाते और खोते हैं विक्रमी पुरुष लेकिन सर पर चलताना चत्र पुरुखों का धर अपना बल तेज जगाता है सम्मान जगत से पाता है सब उसे देख लल चाते हैं कर विविद यत्न अपनाते हैं कुल गोत्र नहीं साधन मेरा पुरुशार्थ एक बस धन मेरा कुल ने तो मुझको फेक दि अस्तिद्व मैंने स्थाफित किया समाज में आज मैं जो हूँ अपने बल से हूँ उसमें किसी जो राज्यपरिवार हैं या किसी भी तरीके की बैक्गराउंड उसका कोई योगदान नहीं है लेकिन मैं लौट चलूँगा क्या अपने प्रण से विचलूँगा क्या रण म अब मेरी यही डिस्टनी है, मैं इस कदम से अब मैं पीछे नहीं हटूंगा मैत्री की बड़ी सुखद चाया, शीतल हो जाती है काया धिकार योग्य होगा वहनर, जो पाकर भी ऐसा तरुवर हो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप का नहीं कट जाता है जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरुव की चाह गही मैंने उस पर नवार चलने दूँगा, कैसे कुठार चलने दूँगा यानि कि दुर्योधन को मैं हर हाल में सुरक्षित रखूंगा और अपनी आखरी सांस तक मैं दुर्योधन के साथ रहूंगा जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरुव की चाह गही मैंने उस पर नवार चलने दूँगा, कैसे कुठार चलने दूँगा जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयम कट जाऊंगा मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोल सकता है धन धर्ती की तो है क्या बिसात आजाए अगर बैकुंट आथ उसको भी नियोचावर कर दूँ, कुरुपती के चरणों में धर दूँ सिर लिये सकंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिये मचलता हूँ यदि चले बज्र दुर्योधन पर लेलू बढ़कर अपने ऊपर कटबादों उसके लिये गला, चाहिए मुझे क्या और भला समराट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराजताज लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल रिण मात्र चुकाना है अब कर्ण जो हैं वो यही कह रहे हैं बार बार इसी बात पर जोड दे रहे हैं कि जो दुर्योधन ने मेरे लिए किया वो शायद ही इस पूरे जीवन में कोई उनके लिए कर पाता और कहीं न कहीं उनके मन में था कि ये रिण उन्हें चुकाना है कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, सामराज चाहता मैं कब हूँ क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना तो श्री कृष्ण से इन फाक्ट वो सवाल कर रहे हैं कि बाकी लोग मुझे नहीं पहचान पाए पर क्या आप भी मुझे नहीं पहचाने कि मैं किस प्रब्रिति का हूँ या मेरे सोच विचार किस तरीके के हैं बले ही मैं कौर्वों के साथ हूँ पर मैं हूँ क्या और मैं क्या सोचता हूँ आपको तो ये पता होना चाहिए अब यहाँ पर कर्ण जो जिस तरीके से उनको सभी लोग जानते हैं चाहिए मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार नड होते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही रदय का देते हैं, प्रासादों के कनकाव शिकर होते कबूतरों के ही घर, महलों में गरुड न होता है, कंचन पर मतलब कर्ण कह रहे हैं कि मैं महलों के लिए नहीं बना हूँ, मैं उस गरुड की तरह हूँ जो उचे आकाश में उड़ता है। नर्विभव हेतु लल चाता है पर वही मनुझ को खाता है। शिराज सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद गोर सकता न किसी विधी उसे छोड़। याने कि किसी भी सिचुएशन में, किसी भी परिस्तिती में मैं दुर्योधन को बिल्कुल नहीं छोड़ूगा। तो बार-बार इस बात को स्ट्रेस दे रहे हैं। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपाश काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रले गहराता है, लहरे कर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती है। चाहता तुरत मैं कूद पड़ू, जीतूं कि समर में डूब मरू, अब देर नहीं कीजे केशव, अब सेर नहीं कीजे केशव, धन की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरत ठन जाने दे, तांडवी तेज लहराएगा, संसार जोती कुछ पाएगा। यानि के अब युद्ध होने को ही है, और अब आप कोई किसी भी तरीके की कोशिश ना कीजे, कोई चेश्टा ना कीजे, कि ये युद्ध रुप जाए, अब जो होना है देखा जाएगा, होने दीजे, पर एक विनय है मधुसूधन, अब वो क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं युद्ध धर्मराज हैं, जैसे ही उन्हें पता चलेगा कि उनसे बड़े उनसे जेश्ट भाई जो हैं, वो कर्ण हैं, वो सब को छोड़ देंगे, सामराज जे ना कभी स्वयम लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी ना उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, तो जितने भी जो पात्र हैं, वो सब अपनी अपनी मर्यादा में संलित हैं, और उसके दायरे में हैं, ये कर्ण का एक बहुती संदर यहां पर प्रदर्शित किया गया है, बहुती अच्छा लिखा है, सामराज जे ना कभी स्वयम लेंगे, सारी संपत्ति सिद्ध समर के शीगर कार है, रण में ही अब दर्शन होगा, शर से चरण स्पर्शन होगा, जैहो दिनेशन अभ में विहरें, भूतल में दिव्य प्रकाश भरें, रत से राधे उतर आया, अब कर्ण ने अपना पूरा कॉन्वसिशन फिनिश किया और वो अब कृष्ण के रत से उतर आये हैं, रत से राधे उतर आया, हरे के मन में विसमेच आया, बोले के वीर शतबार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य, तुमसा कोई मित्र नहीं हो सकता, तु कुरुपति का ही नहीं प्राण, नर्ता का है भूशन महान, तो श्री कृष्ण ने भी कर्ण को नमशकार किया और बोला के तुम से ज़्यादर महान कोई नहीं हो सकता, और मित्रता का इतना उन्मुक्त और इतना अद्भूत उधारन और नहीं हो सकता, और मुझा उमीद है कि ये अध्याय या ये समवाद आपको इस वीडियो के जरीए पसंद आया होगा, और उमीद कर करता हूं कि जिस तरह आपने जो रश्मीर अथी का कृष्ण की चेतावनी जो समवाद का जो वीडियो था वो जिस तरीके से आपने उस पर प्यार दिखाया, अपने मित्रों और परिवार और रिष्टेदारों के साथ शेयर किया, उमीद करता हूं कि ये वीडियो भी आप मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद